नमस्कार, मैं doctor G K Chandrol, assistant professor of botany, Kalyan PG college, Bhilai Nagar. My topic is dicot families part two A, जिसमें हम Gamopetalae के सीरीज Infarae के अंतर्गत आने वाली फैमिलीज के बारे में देखेंगे। सबसे पहले systematic position with identical character, division Phanerophytes, इसके अंतर्गत फ्लावरिंग प्लांट्स को इंक्लूड किया गया है। Group dicotyledon, reticulate venation dorsiventral leaf का होना और फ्लावर का टेट्रा और पेंटामेरस होना, ये डाइकोटिलेडन के कैरेक्टरिस्टिक कैरेक्टर हैं। Gamopetalae जो कि क्लास है, इसमें पेटल्स फ्यूज होते हैं, यानी कि गेमोपेटलस कंडीशन देखने को मिलती है। सीरीज Infarae, ओवरी जैसा कि नाम से ही जाहिर है, इनमें ओवरी इंफीरियर होती है और स्टेमन की संख्या यूजुअली पेटल की संख्या के बराबर होती है। इसके अंतर्गत दो ऑर्डर हैं जिन्हें हमें देखना है, एक रूबियल्स और दूसरा एस्ट्रेल्स। रूबियल्स कैरेक्टराइज होता है जिनमें कि स्टेमन एपिपेटलस होते हैं और ovary with two to many locules, जो कि रूबियस रूबियल्स का कैरेक्टर है, जिसके अंतर्गत फैमिली रूबियसी आती है, जिनमें कि लीव्स जो है वो डेक्यूसेट मैनर में होती हैं। इंटरपिट्यूलर स्टिप्यूल पाया जाता है, कोरोला यूजुअली ट्यूबुलर होता है और स्टेमन अल्टरनेट होते हैं कोरोला लोब से। दूसरा ऑर्डर है एस्ट्रेल्स, जिसमें कि स्टेमन एपिपेटलस होते हैं और ज़्यादातर सिंजेनेशियस कंडीशन इनमें देखने को मिलती है। ओवरी यूनिलॉक्यूलर होती है। इसके अंतर्गत जो फैमिली है एस्ट्रेसी, जिनमें कि कैपिटुलम और हेड इन्फ्लोरेसेंस होता है। कैलिक्स ज़्यादातर पेपस के फॉर्म में होते हैं। कोरोला ट्यूबुलर और लिगुलर दोनों ही प्रकार के इनमें पाए जाते हैं और स्टेमन जो है वो सिंजेनेशियस कंडीशन शो करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं फैमिली रूबियसी की, जिसे कॉफ़ी फैमिली भी कहा जाता है। इनमें मोस्टली श्रब्स जैसे इक्सोरा, मुसेंडा हो वगैरह पाए जाते हैं। ट्री के रूप में एडिना कॉर्डिफोलिया इनमें पाया जाता है, जिनकी लीव जो है वो कॉर्डेट यानी कि हार्ट शेप्ड होती हैं। रेयरली इनमें हर्बेशियस प्लांट होते हैं जैसे कि गैलियम। इसके अलावा ट्विनिंग प्लांट्स भी इनमें देखने को मिलता है, जैसे कि Mauritia and climber Uncaria. Root ज़्यादातर टैप एंड ब्रांच्ड के रूप में पाई जाती है। स्टेम इरेक्ट, वुडी, सिलेंड्रिकल और एंगुलर होते हैं। हेरी और स्मूथ सरफेस इनकी पाई जाती है। लीव्स सिंपल, अपोजिट, स्टिपुलेट होती है, जो कि इंटर और इंट्रा पिट्यूलर स्टिप्यूल पाया जाता है। स्टिप्यूल स्पाइनी होता है पेंटास के केस में और लीफी होता है गैलियम में। इन्फ्लोरेसेंस गार्डेनिया में सॉलिटरी, एडिना में साइमोज हेड के रूप में और एक्सिलरी साइम जो है कॉफ़ी में और टर्मिनल साइम मुसेंडा में देखने को मिलता है। फ्लावर ब्रैक्टिएट होते हैं, बाइसेक्सुअल होते हैं, पेडिसिलेट, लेकिन रेंडिया के केस में ये सेजाइल होते हैं। इसके अलावा एपिगाइनस कंडीशन फ्लावर की होती है, एक्टिनो और जाइगोमॉर्फिक होते हैं, टेट्रा और पेंटामेरस कंडीशन शो करते हैं। कैलिक्स फोर टू फाइव होते हैं जो कि फ्यूज कंडीशन में होते हैं, यानी कि gamosepalous. In case of Mussaenda one modified into bract like structure. Mussaenda के केस में एक कैलिक्स जो है वो ब्रैक्ट के समान स्ट्रक्चर में मॉडिफाई हो जाता है। करोला फोर टू फाइव फ्यूज होते हैं जो कि ट्यूबुलर फॉर्म में होते हैं इक्सोरा में, और एस्पेरुला में ये फनल शेप्ड होता है। स्टेमन की यदि हम बात करें तो 45 स्टेमन इनमें पाए जाते हैं और मैनी स्टेमन जो है गार्डेनिया में देखने को मिलता है। एपिपेटलस होते हैं और ज़्यादातर ये कोरोला माउथ के पास होते हैं। कार्पेल दो होती है, सिनकार्पस कंडीशन होती है, ओवरी इंफीरियर और हर हाफ इंफीरियर जो है सिनेप्टेंथेरा में देखने को मिलता है।
पेगेनिया में ओवरी सुपीरियर होती है, ज़्यादातर बाइलॉक्यूलर, लेकिन गार्डेनिया के केस में यूनिलॉक्यूलर भी ओवरी पाई जाती है। प्लेसेंटेशन एक्साइल होता है। फ्रूट एनोटिस में कैप्सूल और मुसेंडा, हिमेलिया और इक्सोरा में बेरी के फॉर्म में पाया जाता है। उदाहरण के तौर पर यहाँ पर मुसेंडा स्पीसीज का हम देख रहे हैं, जिसमें कि फ्लावर जो है वो ब्रैक्टिएट, एक्टिनोमॉर्फिक, बाइसेक्सुअल, कैलिक्स 5 जो कि फ्री कंडीशन में है, कोरोला 5 फ्यूज कंडीशन में है, एंड्रोशियम 5 एपिपेटलस कंडीशन को शो करते हुए, और गाइनोशियम जो है कार्पल की संख्या 2 है, सिनकार्पस है और इंफीरियर कंडीशन में है। सेकेंड फैमिली जो Infarae के अंतर्गत है वो है एस्ट्रेसी, जिसे कंपोजिटिव फैमिली या सनफ्लावर फैमिली के रूप में भी जाना जाता है। ये one of the largest family है डाइकॉट के अंतर्गत। मोस्टली हर्ब्स इनमें पाए जाते हैं, जैसा कि एजरेटम या Sonchus, shrubs, Inula, rarely tree Leucomeris और कुछ aquatic and semi aquatic plant भी देखने को मिलते हैं कॉटुला एंड सिजोलिया के फॉर्म में। रूट टैप एंड ब्रांच्ड होती हैं, लेकिन डहलिया में ट्यूबरस रूट पाई जाती है। स्टेम इरेक्ट और प्रोस्टेट होते हैं। आर्टिमिशिया में woody, leaf like in Baccharis, leaves simple, alternate और अपोजिट, जीनिया में अपोजिट लीफ होती है। Exstipulate, scaly in Senecio और यूनिकॉस्टेट और मल्टीकॉस्टेट रेटिकुलेट वेनेशन देखने को मिलता है। इन्फ्लोरेसेंस की यदि हम बात करें तो ज़्यादातर हेड और कैपिटुलम इन्फ्लोरेसेंस इनमें पाया जाता है, जो कि एक सिंगल फ्लावर की तरह अपीयर होता है। फ्लावर ब्रैक्टिएट होते हैं, सेजाइल होते हैं, unisexual as well as bisexual flower इनमें पाए जाते हैं। ज़्यादातर पेंटामेरस होंगे, एपीमेरस, एपीगाइनस कंडीशन और टू टाइप्स के फ्लावर पाए जाते हैं, जिन्हें हम रे एंड डिस्क फ्लोरेट के नाम से जानते हैं। कैलिक्स मॉडिफाइड इनटू पेपस और स्केल लाइक स्ट्रक्चर।
और या फिर दोनों ही प्रकार के फ्लोरेट्स में ये एब्सेंट हो सकते हैं। Corolla five, gamopetalous condition, regular और इरेगुलर कंडीशन भी इनमें देखने को मिलती है। अगर रेगुलर है तो ये ट्यूबुलर फॉर्म में होंगे और इरेगुलर हैं तो लिगुलेट फॉर्म में होंगे। स्टेमन फाइव, एपिपेटलस और ज़्यादातर ये रे फ्लोरेट में एब्सेंट होते हैं। सिंजेनेसियस कंडीशन इनके द्वारा शो की जाती है, मतलब यहाँ पर स्टेमन के लोब्स जो हैं फ्यूज होते हैं और फिलामेंट फ्री होते हैं। डाइथिकस कंडीशन ये शो करेंगे करते हैं। कार्पेल दो होती है, syncarpous condition, ovary inferior, unilocular with single basal ovule, style simple, stigma bifid और फ्रूट इनमें सिप्सेला के फॉर्म में पाया जाता है। On the basis of flower, heads और कैपिटुलम आर थ्री टाइप्स। यदि फ्लावर के आधार पर देखा जाए तो जो इन्फ्लोरेसेंस है, हेड या कैपिटुलम इन्फ्लोरेसेंस, वो तीन प्रकार का हो सकता है। एक हेट्रोजेनस, जिसे रेडिएट भी कहते हैं, जो कि हेलियंथस में देखने को मिलता है, जिनमें कि रे और डिस्क फ्लोरेट दोनों पाए जाते हैं। दूसरी कंडीशन है होमोजेनस रेड फ्लावर, जो कि सोंकस में देखने को मिलता है, जिसमें कि पूरे रे फ्लावर फ्लोरेट्स होते हैं। और तीसरा है होमोजेनस डिस्कॉइड, जो कि एजेरेटम में देखने को मिलता है और इसमें पूरी तरह से डिस्कॉइड फ्लावर या डिस्क फ्लोरेट्स पाए जाते हैं। और इस कुल को सबसे ज़्यादा एडवांस एंड इवॉल्व फैमिली के रूप में माना गया है। उदाहरण के तौर पे यहाँ पर हम हेलियंथस यानी कि सनफ्लावर का एग्जाम्पल ले रहे हैं, जिनमें दो प्रकार के फ्लोरेट्स पाए जाते हैं। जनरली हेड के पेरिफेरल रीजन में बाहर की ओर रे फ्लोरेट्स होते हैं और केंद्र की ओर डिस्क फ्लोरेट होते हैं। रे फ्लोरेट यूजुअली यूनिसेक्सुअल यानी कि पिस्टिलेट फ्लावर होते हैं और इनमें पेटल्स जो है वो फ्यूज होकर, फाइव पेटल्स आपस में फ्यूज होकर तीन से चार लोब में डिवाइड हो जाते हैं।
तो रे फ्लोरेट का फ्लोरल फार्मूला की यदि हम बात करें तो bracteate, zygomorphic, unisexual pistillate flower, calyx pappus, corolla 5, androecium 0 and gynoecium 2, syncarpous inferior condition. ऐसे ही यदि हम डिस्क फ्लोरेट की बात करें तो डिस्क फ्लोरेट में bracteate, actinomorphic, bisexual flower, calyx in form of pappus, corolla 5, androecium 5 but syngenesious in condition and gynoecium 2, syncarpous and inferior condition. Thank you.